Press the bell icon on the YouTube app and never miss an
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND REACTIONS पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक इंटरव्यू। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
दाऊद इब्राहिम के दोस्त हो, तुम डर क्यों रहे हो? कौन है ये Lawrence Bishnoi दाऊद इब्राहिम के सामने? कोई नहीं है, तुम क्यों डर रहे हो? और अभी Lawrence Bishnoi का नाम लेकर के अभी हालिया में सलमान खान से किसी ने कहा, जो महाराष्ट्र ट्रैफिक पुलिस के पास एक मैसेज आया कि 5 करोड़ रुपए दो तो तुम्हारी जान बख्श दी जाएगी, वो हवाबाजी है।
पाँच करोड़।
वो Lawrence Bishnoi के नाम पर कोई अपने आप को फेम करने की कोशिश में लगा है या अपना कमाई करने की कोशिश में लगा है।
अच्छा।
That's it, that's it. 5 crore रुपए दे करके सलमान खान ने कई एक्टर, नए एक्टर और एक्ट्रेस की जिंदगी बर्बाद करवाई है। तो 5 करोड़ सलमान खान से मांगने वाला बहुत ही टुच्चा चोर होगा, इसके अलावा कोई भी नहीं होगा, अ, बिल्कुल ही चप्पल जूता वाला चोर होगा। अब मैंने देखा कि महाराष्ट्र में बहुत सारे मुसलमान हैं जो लंबी लंबी दाढ़ी रख करके ए Lawrence Bishnoi, ए Lawrence Bishnoi कर रहे हैं।
जी। मैं मैं आपको यही वीडियो दिखाने लगा था, आपने उसी उससे पहले ही जिक्र कर दिया। मैं यही वीडियो दिखाने लगा था कि जो एक वीडियो काफी ज्यादा पाकिस्तान में वायरल हो रही है कि भाई देखें इंडिया के लोग, अ, जो सा सलमान खान के लिए, आप शायद इन्हीं की बात, इस, इस इंसान की बात कर रही हैं।
हाँ, पता नहीं मुझे क-, कल, कल मुझे किसी ने एक लिंक भेजा था, एक छोटा सा शॉर्ट्स भेजा था। हाँ, इतनी लंबी दाढ़ी वाला कोई मुसलमान मर्द जो अप-, जो संजय दत्त का पूरा हाँ, जो संजय दत्त का पूरा एक स्टाइल मार रहा है।
हाँ। और चेन वगैरह। जी।
तो संजय दत्त तो टाडा के केस में गया हुआ है।
ठीक है।
संजय दत्त तो मुसलमानों को हथियार देने के, अ, केस में आज भी उलझा हुआ है। संजय दत्त तो एक प्रोस्टिट्यूट से शादी करके बैठा हुआ है। संजय दत्त ना कभी अपने पिता का हुआ, ना कभी अपनी माँ का हुआ। तो संजय दत्त तो एक निहायत ही चरस, चरसी, चरसी, गंजेड़ी और, और दारूबाज, छोकरीबाज और निहायत ही अश्लील एक्टर रहा है। संजय दत्त के पिता बेचारे सं-, अ, अ, जो सुनील दत्त साहब थे, वो उनका, उनकी इज्जत को डुबाया अगर किसी ने है तो उनके इस बेटे सपूत ने, संजय दत्त ने डुबाया है। नहीं तो सुनील दत्त साहब एक बहुत ही खूबसूरत और एक बहुत ही मान मर्यादा वाले इंसान थे। और आज भी, आज भी देश और दुनिया और हम जैसे राष्ट्रवाद लोग भी सुनील दत्त जी के सामने अपनी सर झुकाने को तैयार है। लेकिन संजय दत्त जैसा चरसी और गंजेड़ी और एक नंबर का ठरकी इंसान जिसको हम लोग बिल्कुल भी इज्जत नहीं दे सकते, लेकिन सलमान खान से उसकी बहुत पटती है। और ये जो दाढ़ी वाले लोग हैं ये कैमरा के सामने कैसे आ जाते हैं?
ये तो हराम है। और ये गले में चेन इतना कैसे पहन लेते? तो अपने आप को पॉपुलर करने के लिए Lawrence Bishnoi का नाम ले लो और उसके बाद फिर अपने आप को पॉपुलर कर लो। Lawrence Bishnoi की नजरों में ये जो चवन्नी अठन्नी लोग हैं, ये, ये समझे खटमल है, खटमल ऐसे मसल देगा, खत्म हो जाएगा।
लेकिन इधर एक सवाल देखें, मेरा मेरा तो काम ये है मैं सवाल करूं, खास तौर पे जो मेरे माइंड में है, जो पब्लिक के सवाल हों कि यार ऐसा कैसे पॉसिबल है कि एक तीस साल का लड़का, वो भी जेल में है, और जेल में रहते हुए सलमान खान, मुनव्वर फारूकी और बहुत से ऐसे नाम हैं जिनसे वो माफी भी मंगवा रहा है, जिसे वो मतलब प्रॉपर वो लोग उनसे डरते नजर आ रहे हैं। खास तौर पे भी मुनव्वर फारूकी ने भी मैं क्लिप देख रहा था, शायद उन्होंने भी माफी मांग ली। उसके अलावा सलमान खान के फादर थे, वो भी इंटरव्यू में कह रहे थे कि भाई हम माफी मांगने को तैयार हैं अगर हमसे कोई गलती हुई है। इसके अलावा और भी कुछ एक्ट्रेस हैं जिन्होंने पास में Lawrence Bishnoi से माफी मांगी। जेल में रहते हुए ऐसा कैसे पॉसिबल है कि इतना डर? कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं होता कि मतलब पुलिस की कोई सपोर्ट या कुछ ऐसी सपोर्ट होती है, बाहर पॉलिटिशियंस की सपोर्ट होती है जिसकी वजह से ऐसा पॉसिबल होता है?
देखिए, सबसे पहले तो, अ, मुनव्वर फारूकी को मुर्गा बन करके कान पकड़ करके कम से कम सात दिन रोड पर खड़े होकर के माफी मांगने की जरूरत है, क्योंकि सलमान खान की हटगर्मी पर उछल करके मुनव्वर फारूकी ने वो अभद्रता की है और वो बदतमीजी की है सनातन धर्म के देवी देवताओं के साथ, जो सनातन धर्म के लोग ना कभी भूले हैं और ना कभी भूल सकते हैं और ना ही कभी भूलना चाहिए। क्योंकि अगर इसको वाइस वर्सा कर दिया जाता और मुनव्वर फारूकी जिस मजहब से आता है उसके, उसके, अ, अ, पैगंबर के खिलाफ या उसके भगवान के खिलाफ अगर कुछ बोल दिया जाता तो ना जाने कितने हिंदुओं का सर तन से जुदा हो जाता। लेकिन मुनव्वर फारूकी ने भगवान राम और सीता मैया को बहुत ब-, मलाइन किया था, बहुत डिफेम किया था, इवन मजाक उड़ाया था। तो एक माफी से तो किसी को सब्र नहीं होने वाला है, ना हमारे सनातन धर्म को और ना ही हमारे देश की जनता को, ना ही हिंदुओं को और ना ही Lawrence Bishnoi को। मुझे लगता है कि सात आठ दिन मुर्गा बन करके बीच चौराहे रोड पर उसको खड़े होना चाहिए। अब आती है बात कि सलमान खान के पिता सलीम खान वो क्यों माफी मांग रहे हैं, वो क्यों माफी मांग रहे हैं? अपराध और गुनाह सलमान खान ने किया है तो कान पकड़ करके सलमान खान माफी मांगे Lawrence Bishnoi से, उसके पिता क्यों माफी मांगेंगे? गलती अगर मैं करूंगी तो मैं माफी मांगूंगी ना, मेरी माँ को मैं कैसे माफी मांगने दे सकती हूँ? इसका मतलब है कि सलमान खान कितना गिरा हुआ मर्द है और नामर्द कहने के काबिल होगा कि वो अपने पिता से माफी मंगवा रहा है। शोएब, अगर आपसे कोई गलती होगी तो माफी आप मांगिएगा ना, आप अपने, अपने अब्बा को आगे बढ़ा दीजिएगा माफी मांगने के लिए। ये पॉसिबल नहीं है ना।
जिसने गलती की है माफ, माफी तो जाहिर बात है वैसे भी उसी की बनती है। और दूसरे नंबर जी।
ये सलमान खान मतलब कितना गिरा हुआ इंसान है कि वो अपने अब्बा को बोल दिया है कि माफी मांग लो तुम।
और हम हम ऐसे ऐसे करके चलते रहेंगे क्या? या ये इस देश की जनता क्या बेवकूफ बैठी हुई है क्या? जो अगर कोई कोई व्यक्ति, कोई समुदाय अगर किसी जानवर को, अगर किसी एनिमल को वो अपना भगवान मानता है, आप उसको पकाकर खा लोगे? तब तो कल को इंसान को भी पकाकर खा लोगे आप। अब आती है बात कि बार बार बात ये उठ रही है कि सरकार, जो कनाडा भी कह रहा है, जो आपने भी पूछा कि क्या सरकार Lawrence Bishnoi से मिल करके ये कर रही है, तो मैं ये पूछना चाहती हूं कि क्या कांग्रेस की सरकार अजमल कसब से मिल करके महाराष्ट्र में आतंक मचाई थी?
हाँ, मेरा सवाल है।
क्या कांग्रेस की सरकार दाऊद इब्राहिम से मिल करके इतने सारे आतंकों को और पूरे महाराष्ट्र को एक गैंगस्टर का और एक माफिया का स्टेट बनवा दिया था? क्या कांग्रेस की सरकार अफजल गुरु से मिल करके पार्लियामेंट पर अटैक करवाई थी? क्या कांग्रेस की सरकार लश्कर तैयबा से मिल करके, यासीन मलिक से मिल करके जेनोसाइड करवाई थी 1989 और 1991 तक? क्या कांग्रेस की सरकार ओसामा बिन लादेन से मिल करके यहां पर ओसामा बिन लादेन के समर्थक को पैदा करवाई थी? ये भी सवाल पैदा होता है भाई, क्योंकि अभी अभी तो साढ़े दस साल की सरकार में सिर्फ एक Lawrence Bishnoi दिखाई दिया है, और जिसके जो तथ्य हैं और जो प्रूफ है वो उसके मुंह से खुद वो बोल रहा है कि भाई Salman Khan ने उसके भगवान, जिस जानवर को वो भगवान मानता है उसको उसको पकाकर खा लिया, मार दिया, इसलिए मैं उससे नाराज हूं। तो वो तो अपनी बातों को रख रहा है, लेकिन दाऊद इब्राहिम ने महाराष्ट्र को माफिया लैंड क्यों बनाया था? तब तो कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी। अब बात आती है बहुत इंपॉर्टेंट, जो सबको सुननी चाहिए। हमारी पूर्व प्रधानमंत्री जिसको हम जिनको हम आज भी बहुत इज्जत देते हैं और उनको नमन करते हैं, इंदिरा गांधी जी, 1969 से 1971 में अगर हम जाते हैं तो इंदिरा गांधी जी ने बहुत उपद्रव मचाया था। साधु स्लॉटर इंदिरा गांधी जी ने करवाया, सिखों का स्लॉटर इंदिरा गांधी जी ने करवाया, इमरजेंसी इंदिरा गांधी जी ने लगवाया, मीडिया और press media, print media, electronic media की जुबान को कटवाया इंदिरा गांधी जी ने, रेडियो इंदिरा गांधी जी ने बंद करवाया, डीडी न्यूज इंदिरा गांधी जी ने बंद करवाया, सारे विपक्षी दलों को इंदिरा गांधी जी ने जेल भेजवाया, अकेले पार्लियामेंट में बैठ करके भारत के संविधान के साथ छेड़छाड़ इंदिरा गांधी जी ने किया, जानबूझ करके मुसलमानों, क्योंकि उन्होंने मुसलमान से शादी की थी फिरोज गांधी से, तो इसीलिए इंदिरा गांधी जी ने जानबूझ करके संविधान में छेड़छाड़ करके आतंकी मुसलमानों को संविधान के द्वारा और पावर दे दिया, जानबूझ करके वक्फ बोर्ड बनवा दिया, जानबूझ करके All India Muslim Personal Law Board बनवा दिया, जानबूझ करके देवबंद बनवा दिया, जानबूझ करके कई बड़े लोगों की मृत्यु करवा दी। तो क्या हम उनको भी आतंकवादी बोल दें क्या?
नहीं बोलते ना। Honourable former prime minister Indira Gandhi ji ही बोलते हैं ना, है ना, यही ना बोलते हैं। अब आती है बात नेहरू साहब की। अरे भाई, उनको तो इतनी लालच थी वजीर आजम बनने की कि उन्होंने तो हमारे देश के ही टुकड़े कर दिए, भारत और पाकिस्तान बना दिया। जिन्ना चाहता था कि वो वजीर आजम बने और नेहरू चाहते थे कि वो वजीर आजम बने, और, और चेयर का लालच इतना ज्यादा नेहरू को था कि उसने तो देश के ही टुकड़े कर दिए। अब आते हैं राजीव गांधी पर। उन्होंने शाहबानो और सायरा बानो को कलपता हुआ छोड़ दिया, उन्होंने राम मंदिर, राम मंदिर में विवाद पैदा करवा दिया, उन्होंने कई ऐसे बिल है जिसको पास नहीं किया, 33% वुमेन रिजर्वेशन बिल पास नहीं किया। तो क्या करें हम, उनको महिला विरोधी मान लें क्या राजीव गांधी जी को? अब आती है राहुल गांधी जी की बात। राहुल गांधी जी अपने, अपनी विदेश यात्रा में जब भी बाहर जाते हैं, जब छुप कर जाते हैं तो भी भारत विरोधियों से मिलते हैं, और जब बोल कर जाते हैं तो भी भारत विरोधियों से मिलते हैं। ऐसे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के लोगों से मिलते हैं जो खुल करके भारत का विरोध करता है और भारत के खिलाफ काम करता है विदेश मुल्क में बैठ करके। तो क्या हम राहुल गांधी जी को देश का विरोधी मान लें क्या? अब आती है बात कि हमारे भारत की राजधानी दिल्ली में आतिशी मरलीन जो है वो अभी मुख्यमंत्री बन करके बैठी हैं। क्या पाकिस्तान को ये बात पता है? बल्कि खुशी होगी पाकिस्तान को, जैसे भारत के मुसलमानों को बहुत खुशी हुई है। आतिशी मरलीन की अम्मी जान जो है वो अफजल गुरु के ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर थी। अफजल गुरु के को जब फांसी की सजा सर्वोच्च न्यायपालिका ने बत-, अ, सुनाया था तो आतिशी मरलीन जो अभी हमारे भारत की राजधानी दिल्ली की मुख्यमंत्री बनकर के बैठी हैं, वो गई थी प्रेसिडेंट से मिलने के लिए और जाकर के वहां पर गुहार लगाया था उन्होंने कि अफजल गुरु को फांसी नहीं होनी चाहिए, वो उनके लिए हीरो था। और, और हमारे सर्वोच्च न्यायपालिका के हिसाब से अफजल गुरु जो है वो स्टैम्प्ड आतंकी था। हमारे भारत में जिन मुस्लिम समुदाय ने याकूब मेमन के जनाजे की नमाज को नमाज करवाया और सैलाब की तरह मुसलमान गए, तो हम उनको भी आतंकी मान लें जो जो गए थे। अब आती है बात कि हमारे भारत में अफजल गुरु के समर्थक है, हमारे भारत में हसन नसरुल्लाह के समर्थक है, हमारे भारत में उसामा बिन लादेन के समर्थक है, हमारे भारत में जाकिर नायक के तीन मिलियन, तीन मिलियन समर्थक है, हमारे भारत में, आ, आ, हाफिज सईद के समर्थक है, हमारे भारत में ईरान के आतंकियों के समर्थक है, हमारे भारत में खालिस्तान के आतंकियों के समर्थक है।
तो अगर अगर भारत का कोई कोई समुदाय, कोई एक ग्रुप Lawrence Bishnoi का समर्थक हो रहा है तो खुजली क्यों हो रही?
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Sohaib Chaudhary और नाज़िया खान जी का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे आपने देखा नाज़िया खान जी ने बात की Lawrence Bishnoi vs Salman Khan के बारे में। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और ये भी जरूर बताएं कि आप किसे सपोर्ट करते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसे किसी दमदार, इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।